देखिए, अगर आप किसी प्राइवेट लाइफ इंश्योरेंस कंपनी या फिर हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी या फिर किसी जनरल इंश्योरेंस कंपनी में एज अ डेवलपमेंट ऑफिसर या फिर Relationship Manager काम कर रहे हैं, जहां पर आपका रोल इंश्योरेंस एजेंट्स को बनाना है और फिर उन इंश्योरेंस एजेंट को डेवलप करना है, अगर आपका ये रोल है तो मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा कि आपका ये जो प्रोफेशन है, आपका ये प्रोफेशन आपको आगे चलकर एक पैसिव इनकम देने का काम कर सकता है। देखिए, आप इस प्रोफेशन को कुछ इस तरीके से ले सकते हैं कि बिना कुछ इन्वेस्टमेंट किए आप इस प्रोफेशन को एक बिजनेस की तरह चला सकते हैं। अगर तो आपने इस काम को सही तरीके से किया, एक सही तरीके से आप इस काम को करते रहे और आपने एक अच्छी टीम तैयार कर ली और आपने अपनी इस टीम को सेल्फ डिपेंडेंट बना दिया, तो यकीन मानिए आने वाले दिनों में हर महीने आप बिना मेहनत किए या फिर बहुत कम मेहनत करके भी करोड़ों रुपए कमा सकते हैं। देखिए, मैंने कई सारे लाइफ इंश्योरेंस कंपनी के डेवलपमेंट ऑफिसर, कई सारे प्राइवेट लाइफ इंश्योरेंस कंपनी के relationship manager, health insurance company के Relationship Manager और जनरल इंश्योरेंस कंपनी के रिलेशनशिप मैनेजर, डेवलपमेंट ऑफिसर्स को साल के करोड़ों रुपए कमाते हुए देखा है। देखिए, आपके साथ में प्रॉब्लम यह है कि आपकी जो टीम है, आपकी ये टीम आपको बिजनेस ला के नहीं दे पा रही है, बिजनेस जनरेट नहीं कर पा रही है। इसके बावजूद कि आप अपनी टीम को अच्छी ट्रेनिंग दे रहे हैं, कंटिन्यूस ट्रेनिंग दे रहे हैं, आप अपनी टीम को कंटिन्यूस मोटिवेट कर रहे हैं, आप अपनी टीम पर पैसे भी खर्च कर रहे हैं, लेकिन वो आपको बिजनेस लाकर नहीं दे पा रहे हैं। एंड रिजल्ट आपका कुछ अच्छा नहीं आ रहा है और आप परेशान रहते हैं। देखिए, as a relationship manager, as a development officer, आपको एक चीज समझने की जरूरत है और वो ये है कि ट्रेनिंग और motivation के अलावा आपको अपने टीम मेंबर को एक ऐसा टूल देना होगा, एक ऐसा औजार देना होगा जिसकी मदद से प्रोस्पेक्टिंग उनके लिए आसान हो जाए। देखिए, ज्यादातर रिलेशनशिप मैनेजर, डेवलपमेंट ऑफिसर जो होते हैं वो अपने टीम मेंबर्स को प्रोस्पेक्टिंग के लिए स्टॉल एक्टिविटी करने के लिए कहते हैं या फिर वो उन्हें कोल्ड कॉल करने के लिए कहते हैं। लेकिन एक चीज मैं आपको बता दूं कि ये जो तरीका है, ये जो फॉर्मूला है, अब ये फॉर्मूला पुराना हो चुका है और इस स्ट्रैटेजी का रिजल्ट जो है वो अच्छा नहीं आता है। देखिए, BITV ने इंश्योरेंस एजेंट के लिए, Insurance agent के लिए ARN नाम का एक प्रोजेक्ट तैयार किया है। इस प्रोजेक्ट की मदद से एक इंश्योरेंस एजेंट दुनिया के किसी भी हिस्से से बिजनेस ओनर की एक कम्युनिटी तैयार कर सकता है। और इस कम्युनिटी की खासियत यह है कि ये कम्युनिटी अपने आप ग्रो होती रहती है, क्योंकि इस कम्युनिटी में जो बिजनेस ओनर आते हैं वो बिजनेस ओनर खुद ही इस कम्युनिटी को बढ़ाने का काम करते हैं। देखिए, ये कम्युनिटी इंश्योरेंस एजेंट के लिए प्रोस्पेक्टिंग का एक बहुत बड़ा सोर्स बन जाती है। ARN इस प्रोजेक्ट को इंश्योरेंस एजेंट तक लेकर जाने के लिए BITV insurance company के रिलेशनशिप मैनेजर्स को ARN इस प्रोजेक्ट की फ्रेंचाइजी दे रहा है। देखिए, एज ए Relationship Manager अगर आप ये फ्रेंचाइजी ले लेते हैं तो आपके पास में अपने टीम के इंश्योरेंस एजेंट को देने के लिए एक ऐसा टूल आ जाता है जिसकी मदद से आपकी टीम के इंश्योरेंस एजेंट प्रोस्पेक्टिंग को बड़ी आसानी से कर सकते हैं। इसके अलावा ये फ्रेंचाइजी आपके लिए एक ऐसा टूल बन जाएगी जिसकी मदद से आप उन इंश्योरेंस एजेंट्स जिसकी मदद से आपके जो प्रोस्पेक्टिंग इंश्योरेंस एजेंट है, ऐसे इंश्योरेंस एजेंट जिन्हें आप अपनी टीम में शामिल करना चाहते हैं, ऐसे इंश्योरेंस एजेंट को अट्रैक्ट करने के लिए ये आपके लिए एक टूल बन जाएगा। देखिए, मेरा नाम रंजीत सिंह है और पिछले 3 सालों से BITV इस चैनल पर हम काम कर रहे हैं और इन 3 सालों में हमने 1000 से भी ज्यादा इंश्योरेंस एजेंट्स के वीडियो बनाए, उनके इंटरव्यू लिए और उन्हें एज एन इंश्योरेंस एजेंट बहुत ज्यादा फेमस करने का काम हमने किया। देखिए, एक चीज मैं आपको बोलना चाहता हूं कि ये जो वीडियो आप देख रहे हैं, ये वीडियो किसी भी लाइफ इंश्योरेंस कंपनी या हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी या जनरल इंश्योरेंस कंपनी के रिलेशनशिप मैनेजर या डेवलपमेंट ऑफिसर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आपके लिस्ट में जितने भी ऐसे रिलेशनशिप मैनेजर हैं इंश्योरेंस कंपनी के, आप उनके साथ में इस वीडियो को शेयर करना। देखिए, अगर आप एक बिजनेस ओनर माइंडसेट के व्यक्ति हैं तो आप BITV इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक करना। BITV इस चैनल से आप किस प्रकार के वीडियो एक्सपेक्ट करते हैं कमेंट्स में लिखकर हमें बताना। अगले किसी वीडियो में मैं आपसे फिर मुलाकात करूंगा, तब तक के लिए अलविदा। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।